Welcome to my channel lesson. आज के Lesson में हम Images and Impressions के टाइटल के तहत दी गई पोएम Autumn को डिस्कस करेंगे। इस पोएम के पोएट हैं T. E. Hulme. ये एक इमेजिस्ट पोएट हैं। इमेजिस्ट पोएट का मतलब है कि इन्होंने बहुत ही क्लियर कट Images से, सिमिलीज से, मेटाफोर से अपना point of view present किया है। बेसिकली इमेजिस्ट पोएट जो हैं वो एक रिवॉल्ट को शो करते हैं जो रोमांटिक पोएट्स के अगेंस्ट थी। These poets are in favor of describing uh, the things or experiences uh, in terms of clear-cut images or with the help of clear-cut images, ताकि रीडर जो हैं वो डायरेक्टली uh, उनका point of view समझ जाएं। इसी वजह से इस तरह की पोइम्स के अंदर हमें clarity of expression नज़र आता है। रीडर को किसी भी किस्म के इबहाम का शिकार नहीं होना पड़ता और वो डायरेक्टली पोइट के थीम तक पहुंच सकते हैं। A touch of cold in the autumn night, I walked abroad and saw the ruddy moon lean over a hedge like a red-faced farmer. कि Autumn की एक सर्द रात को पोइट वॉक कर रहा था बाहर और उसने देखा सुर्ख रंग का moon एक किनारे से, चांद ऐसे किनारे से झुका हुआ था और उसका कलर इतना ज़्यादा रेड था जैसे एक फार्मर का होता है, जो कि तमाम दिन की मेहनत के बाद उसके चेहरे का रंग जैसे सुर्ख नज़र आता है वैसे ही moon का कलर दिखाई दे रहा था। यहाँ पर moon के रेड कलर को उसने फार्मर के रेड कलर से कंपेयर किया है, तो इसको हम सिमिली कहते हैं। Simile is a figure of speech involving the comparison of one thing with another thing of different kind. तो moon और फार्मर जो है वो डिफरेंट चीज़ें हैं, डिफरेंट एंटिटीज़ हैं, जिनको पोइट ने कलर रेड के ज़रिए कंपेयर करने की कोशिश की है और moon को एक ऐसा ऐसे फार्मर से कंपेयर किया है जिसका जिसके फेस का कलर रेड होता है, उतना ही moon का कलर रेड था। I did not stop to speak but nodded, and round about were the wistful stars with white faces like town children. Poet कह रहे हैं कि मैं रुका नहीं बात करने के लिए, बस मैंने अपना सर हिला दिया और चांद के इर्द गिर्द ऐसे हसरत भरे सितारे थे जिस तरह के वाइट फेस होते हैं टाउन चिल्ड्रन के। यहाँ पर अगेन उसने टाउन चिल्ड्रन की सिमिली यूज़ की है और स्टार्स को उसकी मदद से रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है।
ये पोएम पोएट की बहुत ही कीन ऑब्जर्वेशन को शो करती है कि उसने मून और स्टार की एग्जांपल देकर एक ऐसे सोशल एस्पेक्ट की तरफ इशारा किया है कि जैसे जो फार्मर है वो सारा दिन इस उम्मीद पर अनथक मेहनत करता है कि उसके जो बच्चे हैं उनकी जो हसरतें हैं वो किसी तरह से पूरी करने के काबिल हो सके। सिमिलीज़ यूज़ करके पोइट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्रेस करने की कोशिश की है और हम देखते हैं कि वो मून के रेड कलर को एक बहुत ही लेबर करने वाले फार्मर के फेस के रेड कलर से कंपेयर करता है और इसी तरह से जो स्टार्स हैं wistful stars उनको वो कहता है और उनको कहता है वो लाइक उनके फेसेस जो हैं वो लाइक टाउन चिल्ड्रन हैं। दो सिमिलीज की मदद से उसने पोइट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्रेस किया है। शॉर्ट पोएम ऑटम, उम्मीद है आपको इसके एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट मीनिंग समझ आ चुके होंगे। फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई तो आप कमेंट में क्वेश्चन करके पूछ सकते हैं। जाने से पहले मैं आपसे यही कहूँगा कि मेरे इस चैनल लेसन को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इसको लाइक कीजिए और इसको आगे शेयर कीजिए। Thank you for watching.